हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto G seventy one Android mobile phone में आप जो है touch sound सेटिंग को आप कैसे इनेबल कर सकते हैं और ये touch sound setting enable करने के बाद काम कैसे करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है ये साउंड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। साउंड के इस ऑप्शन पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर जो है साउंड के इस पेज में आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर जो है आपको touch sound का ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। touch sound के ठीक सामने एक बटन दिया हुआ है, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। जब आप इसे सिलेक्ट कर लेंगे तो आपका ये touch sound सेटिंग जो है आपकी इनेबल हो जाती है। अभी सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है ये मैं आपको बता देता हूँ। आप अपने मोबाइल फ़ोन पे किसी भी एप्लीकेशन के अंदर हैं या फिर किसी भी पेज पर हैं, ठीक है, तो आप किसी भी ऑप्शन को अगर आप सिलेक्ट करते हैं तो आपका फ़ोन जो है एक साउंड क्रिएट करेगा, ठीक है। यहाँ तक कि आप अपने इन बटन का यूज़ करेंगे, back button, home screen, home screen button, overview button, इन पर भी अगर आप टैप करेंगे तो एक साउंड क्रिएट करेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये मैं टैप करता हूँ बैक बटन को लगातार, तो ये इस तरीके से कुछ जो है सेटिंग काम करती है, ठीक है, touch sound सेटिंग, ठीक है। कहीं पर भी आप टच करेंगे तो एक साउंड क्रिएट करेगा, ठीक है, लेकिन वो ऑप्शन या कोई सेटिंग होनी चाहिए तभी ये जो है साउंड क्रिएट होगा, ठीक है। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूँढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में कि कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन में <coughs> touch sound सेटिंग को आप शॉर्टकट तरीके से ढूंढ सकते हैं। इसके लिए आपको जो है सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको जो है सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देता है, इसे सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको टाइप करना है touch sound, ठीक है। touch sound आपको यहाँ पर जो है टाइप करना है तो नीचे की साइड एक ऑप्शन शो हो जाएगा touch sound का, ठीक है। जब ये नीचे ऑप्शन शो होगा तो इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर जो है आप देख पाएंगे कि हमारा मोबाइल फ़ोन हमारे को जो है डायरेक्ट यहाँ पर इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को जो है हाईलाइट करके दिखाता है। तो ये एक शॉर्टकट तरीका मैंने आपको बता दिया है कि कैसे आप जो है सेटिंग को ढूंढ सकते हैं, ठीक है।